नमस्कार, आप देख रहे हैं जवाब तो देना पड़ेगा और आपके साथ में विजेंद्र सोलंकी। आज बात प्रदेश में एजुकेशन के हायर लेवल की, जिसमें छात्र नहीं जानते कि परीक्षा होगी या नहीं होगी, अगर होगी तो कब होगी, किस पैटर्न पर होगी, परिणाम कब तक आएगा और नंबर्स का आधार क्या होगा। जिस मई के अंत में परीक्षाएं पूरी हो जाती हैं उस मई के अंत में कमेटी बनाई गई है यह पता करने के लिए कि परीक्षा कराई जाए या ना कराई जाए, नहीं कराई जाए तो क्या किया जाए और कराई जाए तो कैसे कराई जाए। कमेटी पंद्रह दिन का वक्त लेगी, लेकिन ये वर्किंग डे है या फिर कुल पंद्रह दिन है। रिपोर्ट आने के बाद फैसला कितने दिन में होगा यह भी नहीं पता। यानी मान लीजिए कि जो परीक्षा मई के अंत में होनी थी और जून के अंत में हो जाए तो खुशी मनाइएगा। बीस लाख विद्यार्थी फैसले का इंतजार कर रहे हैं और सोच रहे हैं कि अगले सत्र की तैयारी शुरू की जाए या फिर इसी सत्र की परीक्षा के लिए पढ़ा जाए। गलती केंद्र की भी है, उनकी तरफ से भी कोई गाइडलाइंस अभी तक जारी नहीं की गई। तो सवाल यही है, एग्जाम होगा या प्रमोशन होगा, इसको लेकर कंफ्यूजन अभी भी बना हुआ है। बीते साल भी यही समस्या थी, यही कोरोना था, छात्रों को प्रमोट करने का फैसला लिया गया, लेकिन किसी ने नंबर्स दिए, किसी ने नहीं दिए और भी कई तरीके की समस्याएं आई थी। सवाल यह है कि क्या बीते साल से हमने कुछ सीखा है? सवाल यह भी कि क्या फिर से छात्र दो हज़ार बीस की तरह परेशान होंगे? सवाल यह भी है कि बीस लाख छात्रों को लेकर कोई गंभीर है भी या नहीं है? सवाल यह भी है कि क्या किसी नीति को बनाने में एक साल का वक्त कम था? और सबसे गंभीर सवाल, जब मई के अंत तक परीक्षाएं संपन्न होनी थी तो कमेटी अप्रैल की शुरुआत में या मई के शुरुआती सप्ताह में क्यों नहीं बनाई गई, देरी क्यों की गई? इन्हीं सवालों के जवाब प्रदेश के बीस लाख छात्र कर रहे हैं जो विश्वविद्यालय से जुड़े हैं। बारहवीं के छात्र भी इन सवालों का इंतजार कर रहे हैं, परीक्षा होगी या नहीं होगी, और उनकी संख्या भी लाखों में है। इस मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं बीजेपी नेता पंकज जोशी जी, कांग्रेस नेता आर सी चौधरी जी, साथ में हमारे साथ हैं छात्र नेता होशियार मीणा जी। होशियार जी, चर्चा मैं आपके साथ शुरू करना चाहूंगा। सर, इस वक्त अगर सही तरीके से सब चल रहा होता, या तो आप परीक्षा दे रहे होते या फिर आप अगले सेमेस्टर के लिए तैयारी कर रहे होते, यानी कि आप प्रमोट हो चुके होते। इस बार यह फैसला अभी तक नहीं लिया गया, उल्टा एक कमेटी बनाने की बात की गई जो पंद्रह दिन में फैसला लेगी। आपको लगता है कि इससे कंफ्यूजन और बढ़ गया है?
नहीं, इससे कंफ्यूजन नहीं बढ़ा है। कोई भी राजस्थान सरकार या केंद्र सरकार जल्दबाजी में निर्णय ना ले, क्योंकि ये छात्रों के भविष्य का सवाल है और जल्दबाजी में इसका निर्णय नहीं होना चाहिए। हो सकता है धीरे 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 कोरोना का पीक कम हो तो जुलाई अगस्त तक लास्ट तक हम लोग परीक्षाएं करवा सकते हैं।
जी
परीक्षा का प्रतिरूप अलग अलग हो सकता है, उसका कराने का तरीका अलग अलग हो सकता है। जैसे इंटरनल असेसमेंट मंगवा लिए, ओपन बुक एग्जाम प्रणाली करवा ली, सिलेबस कम करवा के करवा लिया, चाहे कोई अन्य तरीका सरकार निकाले, लेकिन हमेशा पूरे देश भर की सभी विश्वविद्यालय महाविद्यालयों में हमेशा प्रतिशत के आधार पर प्रवेश होते हैं ज़्यादातर।
जी
तो बारहवीं के छात्र हैं, यदि उन्हें प्रमोट करेंगे तो फिर उनमें एडमिशन प्रक्रिया में बाधा आएगी। तो कहीं ना कहीं बारहवीं पास के लिए परीक्षाएं बहुत जरूरी हैं। उसका तरीका हम चाहे ओपन बुक ले लें, उसमें सब्जेक्ट में उसमें स्कोर कम कर दें, किसी एक विशेष सब्जेक्ट की परीक्षा ले लें, तरीका कुछ भी कर लें, लेकिन परीक्षा कराना बहुत जरूरी है।
जी
ये छात्रों के भविष्य के साथ में परीक्षा ना कराना एक तरीके से खिलवाड़ हो सकता है। इसलिए चाहे हम एक महीने दो महीने इंतजार कर सकते हैं, लेकिन छात्रों के भविष्य के साथ में खिलवाड़ नहीं होने दे सकते।
नहीं, लेकिन फैसला तो होना चाहिए ना। चाहे सरकार यही कह दे कि हम अगस्त तक इंतजार करेंगे, नीति तो स्पष्ट होनी चाहिए।
बिल्कुल फैसला होना चाहिए, बिल्कुल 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 नीति स्पष्ट होनी चाहिए, लेकिन सोच समझकर निर्णय लेना चाहिए।
नहीं, सोच समझकर एक साल कम पड़ता है क्या सर, मैं ये पूछ रहा हूं।
चाहे इसमें नहीं, एक साल नहीं, इसमें जैसे पिछली बार बिल्कुल पिछली बार दिक्कत आई थी, लेकिन फाइनल फाइनल ईयर के बच्चों की परीक्षाएं पिछली साल भी ली गई थी, क्योंकि ऐसे पिछले वर्ष के कई ऐसे सारे मामले देखने को मिले थे कि जिन छात्रों को, जैसे गुजरात में एक बार भूकंप आया तो वहां के छात्रों को एक बार प्रमोट किया था, तो उन छात्रों की डिग्री में उनको जो परीक्षाएं देने गए, जो इंटरव्यू देने गए, तो उस समय उनको दिक्कत आई थी।
बीते साल भी दिक्कत आई थी। जी जी
इसलिए पुराने अनुभवों को देखकर प्रमोट करना भी उचित नहीं है। इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि आप फाइनल ईयर के बच्चों को मार्क्स ही प्रदान करें, चाहे तरीका कोई भी हो, लेकिन ट्वेल्थ वाले बच्चों को भी मार्क्स दिए जाने चाहिए और फाइनल ईयर के बच्चों को भी मार्क्स दिए जाने चाहिए।
जी नहीं, इसमें तो किसी को शक शुबा है ही नहीं। सवाल तो यह कि फैसला लेने में देरी क्यों हो रही है?
हाँ
मई के शुरू मई के अंत में एग्जाम हो जाते हैं, आपको फैसला लेना था पहले ले लेते, कमेटी बनानी थी पहले बना लेते।
बिल्कुल बिल्कुल, ये बात ये, ये बात आपकी
ठीक है, राजस्थान यूनिवर्सिटी के पूर्व V C professor R K Kothari ji हमारे साथ जुड़ गए हैं। आर के कोठारी जी, सर ये तो अच्छा है कि एक कमेटी बनाई गई है ताकि जो दो हज़ार बीस में गलतियां रह गई, जो त्रुटियां रह गई, वो इस बार ना रहे, बच्चों के साथ खिलवाड़ ना हो। सवाल मेरा ये है सर कि अगर मई के अंतिम सप्ताह के अंदर परीक्षाएं हो जाती हैं तो ये कमेटी तो मई के शुरुआत में है, अप्रैल के अंत में हो सकती थी, ताकि बच्चों के बीच में कंफ्यूजन नहीं होता, उनको पता होता या तो अगस्त सितंबर तक एग्जाम देने हैं या फिर वो प्रमोट होने है, फैसला हो चुका होता अब तक।
जी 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 नहीं, जैसा आपको पता है कि पिछले वर्ष जो कमेटी राजस्थान सरकार ने बनाई थी और संयोग से उसका संयोजक मैं ही था, उसका गठन मार्च में ही कर दिया था और हमने तीन दिन के अंदर रिपोर्ट दे दी थी।
जी।
इस बार ये आप सही कह रहे हैं कि कमेटी समिति के गठन में विलंब हुआ है, लेकिन ये विलंब ऐसा कोई बहुत ज़्यादा नहीं है क्योंकि पेंडेमिक बड़ी ज़बरदस्त चल रही है इस वक्त भी। और आप जानते हैं कि पहली जो लहर थी उसमें बुजुर्गों पे ज़्यादा कहर ढाया और इस बार ये बड़ा दुखद है कि ये युवाओं पे ज़्यादा कहर ढा रही है।
जी।
इसलिए छात्रों का ध्यान रखना इस वक्त बहुत विशेष आवश्यक है, ये मैं मानता हूँ। और आ, मेरा मत ये है इसमें कि हमने पिछली बार भी कहा था कि अंतिम वर्ष की परीक्षाएं हैं वो निश्चित रूप
लेकिन सर ये तो आप सही कह रहे हैं, लेकिन ध्यान रखने के लिए क्या किया जाए? दो चीजें हैं, एक तो छात्रों के सामने नीति स्पष्ट होनी चाहिए कि भाई आपको एग्जाम देना है नहीं देना है, प्रमोट होना है नहीं होना है, सितंबर तक अगस्त तक इंतजार करेंगे। और छात्रों को लेकर अगर इतने ही गंभीर हैं तो फिर उनका वैक्सीनेशन होना चाहिए। यहां तो दोनों ही जगह लापरवाही है सर।
हाँ हाँ ये आप सही कह रहे हैं, लेकिन इसमें मैं ये कहना चाहूँगा कि आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि छात्र बड़े रिस्क में हैं इस वक्त, और ये बिल्कुल सही है कि कम से कम एक डोज तो उनको लग जाए, उसके बाद वो परीक्षा दें।
जी।
ये इसमें मैं बिल्कुल सहमत हूँ क्योंकि ये पच्चीस से लेके पचास का जो आयु वर्ग है उस पर कहर ढा रहा है।
जी।
लेकिन मेरा स्पष्ट मत है, देखिए, कि स्नातक अंतिम वर्ष और स्नातकोत्तर अंतिम वर्ष उसकी परीक्षाएं हर हाल में होनी चाहिए।
जी।
हम चाहे समय घटा दें परीक्षा का, प्रश्नों को कम कर दें, कुछ भी करें, लेकिन परीक्षाएं होनी चाहिए। लेकिन राष्ट्रीय रोजगार और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर रोजगार के जो अवसर हैं उस पर उसका बहुत प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, उनको रोजगार के अच्छे रोजगार के अवसर ही नहीं मिल पाते हैं।
जी।
तो परीक्षाएं निश्चित रूप से होनी चाहिए। तरीका हम क्या करें, समय कम कर दें, प्रश्न कम कर दें, वो हमारे हाथ में है।
जी।
और दूसरी बात और कहना चाहूँगा कि प्रथम वर्ष और द्वितीय वर्ष के जो विद्यार्थी हैं उनको हम किसी प्रक्रिया से, फार्मूले से प्रमोट कर दें, स्नातकोत्तर जो प्रीवियस है उसको भी प्रमोट कर दें, लेकिन हमें विकल्प छात्र को निश्चित रूप से देना होगा कि अगर वो चाहे तो परीक्षाएं दे ले, क्योंकि वो कोर्ट में जा सकता है।
जी।
कोई छात्र परीक्षा देना चाहता है तो आप रोक नहीं सकते, तो उसको वो अवसर, जब स्थितियां सामान्य हो जाए, ऐसे छात्रों को जो परीक्षा देने का विकल्प चुनते हैं उनकी परीक्षाएं जब स्थितियां सामान्य हो तब कराई जा सकती हैं।
जी। जी। ठीक है सर, लेकिन मुझे इसमें ऐसा लगता है कि अगर पेंडेमिक है, महामारी है और उसमें राज्य सरकार या केंद्र सरकार कोई नीतिगत फैसला लेती है तो शायद उसको चैलेंज करना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, क्योंकि वो तो सब पर एक तरीके से लागू होगा, वो अपने आप में एक नया नियम बन जाएगा।
हेलो, हाँ
वापस मैं आपके पास आऊंगा सर। कांग्रेस नेता आर सी चौधरी जी हमारे साथ जुड़े हैं। आर सी चौधरी जी, बीते साल जो कमेटी मार्च में बना दी गई थी और इस वक्त तक स्थिति पूरे तरीके से स्पष्ट थी, इस बार इस डिले की वजह जान सकते हैं, इस कंफ्यूजन की वजह जान सकते हैं? ऐसा क्यों है कि बीस लाख बच्चों को पता ही नहीं कि एग्जाम देना है नहीं देना, देना है तो कब देना है, नहीं देना तो क्या होगा?
विजेंद्र जी, निश्चित रूप से बीस लाख जो राजस्थान के अंदर उच्च एजुकेशन के विद्यार्थी हैं उनको लेके, अपने भविष्य को लेके, परीक्षा को लेके संशय है। लेकिन ग्यारह मई को यू जी सी ने एक नोटिस और एक लेटर जारी करते हुए कहा था कि छह मई को कई प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे ये खबरें आई जिसमें ये कहा गया कि यू जी सी ने गाइडलाइन जारी कर दी है और उसको उन्होंने रेक्टिफाइड किया और उन्होंने कहा कि ऐसी कोई गाइडलाइन जारी नहीं की गई।
जी
आप जानते हैं कि जितने भी जो उच्च शिक्षण संस्थान हैं वो चाहे यू जी सी हो, चाहे ए आई सी टी ई हो, चाहे एन सी टी ई हो, इन द्वारा गवर्न होते हैं, इनके नॉर्म्स वहाँ पे फॉलो किए जाते हैं।
जी ठीक है। आर सी चौधरी जी, माफी के साथ मैं आपको रोक रहा हूं सर, कहीं ऐसा तो नहीं गूगल करते वक्त आपने दो हज़ार बीस की कोई रिपोर्ट पढ़ ली हो?
इसलिए इस देश के तमाम जो शिक्षण संस्थान हैं, जो उच्च शिक्षण,
आप मई दो हज़ार इक्कीस की बात कर रहे हैं?
हाँ निश्चित रूप से आप जो कह रहे हैं, हाँ मैं दो हज़ार इक्कीस की बात कर रहा हूँ, दो हज़ार बीस की बात नहीं कर रहा। दो हज़ार बीस के अंदर भी यू जी सी ने कहा था, दो हज़ार बीस में भी यू जी सी ने कहा था कि फाइनल ईयर के जो छात्र हैं उनकी एग्जाम कंडक्ट की जाए। उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये जो पेंडेमिक एक्ट दो हज़ार पाँच है, डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट, उसके तहत चाहे तो आप प्रिविलेज कर सकते हैं। और बहुत सी राज्य सरकारें, चाहे दिल्ली हो चाहे महाराष्ट्र हो, उन्होंने जो लास्ट ईयर के जो बच्चे हैं, फाइनल ईयर के जो बच्चे हैं, उनको भी प्रमोट किया।
जी
लेकिन जो दूसरे जो हमारे पैनलिस्ट जो बोल रहे थे, निश्चित रूप से एक विद्यार्थी जो अथक प्रयास करता है, मेहनत करता है, हमारे जो शिक्षाविद जो बोल रहे थे वो चाहते हैं कि हम एग्जाम दी जाए और पूरे देश के सिनोरियो में, चाहे राष्ट्रीय यूनिवर्सिटीज के अंदर जो बच्चे अपनी शिक्षा अर्जित करना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि वो अपने स्कोर्स के साथ में जाएं, मार्क्स के साथ में जाएं। इसलिए ये तमाम सब चीज़ें हुई। और आज इस कमेटी का गठन किया गया है, जो कल कमेटी का गठन किया गया है वो कल मीटिंग कर रही है तमाम कई इसके अंदर।
नहीं, मैं आपसे सवाल यह कर रहा हूं सर कि जो कमेटी मार्च में बन जानी चाहिए थी, अप्रैल में बन जानी चाहिए थी, वो कमेटी मई के अंत में तब बनती है जिस वक्त एग्जाम होने चाहिए थे, ऐसा क्यों? इस देरी की वजह मैं जानना चाहता हूं।
विजेंद्र जी, आपको पता होगा कि पिछली बार सितंबर एंड तक तमाम एग्जाम हुए थे और इस बार भी एग्जाम जो जून और जुलाई जुलाई के अंदर प्रपोज थे। यू जी सी अगर ये पेंडेमिक नहीं आता तो भी एग्जाम जून और जुलाई के अंदर होते। इस मई के अंदर मुझे लगता है कि ऐसा कोई डिले नहीं है। सरकार और तमाम जो यूनिवर्सिटी के जो वाइस चांसलर्स हैं वो बड़े संवेदनशील हैं विद्यार्थियों के भविष्य को लेके, और सरकार ने जिस कमेटी का गठन किया है वो राजस्थान के तमाम विद्यार्थियों के हितार्थ किस प्रकार से एक समुचित फैसला हो, उनके साथ में एक बेहतर संवाद हो, उसके अंदर हायर एजुकेशन के सेक्रेटरी है, उसके अंदर एजुकेशन कमिश्नर है और इसके अंदर वाइस चांसलर्स हैं। इसलिए ये जो फैसला होगा वो बीस लाख विद्यार्थियों के हित के लिए फैसले होंगे।
जी सर, एक तो होता है गलतियों से सीखना और दूसरी कहावत है दुर्घटना से देरी भली।
इसमें पिछली
मुझे लग रहा है कि आप दूस, दूसरी कहावत की तरफ बढ़ रहे हैं।
पिछली बार प्रमोट हुए छात्रों को सरकार ने कई बोनस अंक कई विश्वविद्यालयों ने दिए थे।
निश्चित रूप से ये तो कोई अभिभावक नहीं चाहेगा कि उसके बच्चे को शिक्षा के चक्कर में जिंदगी।
पिछली बार जल्दबाजी में राजस्थान सरकार ने क्या किया कि कई विश्वविद्यालयों ने पांच प्रतिशत बोनस के बोनस जो है वो
लेकिन लेकिन शिक्षा के अंदर जो विद्यार्थी अपने एक समय का इंतजार कर
जी
कई विश्वविद्यालयों ने दिए और कईयों ने नहीं दिए।
रहा है उसको लेके जो तमाम जो चीजें की गई है, मुझे लगता है वो समयबद्ध तरीके से हो रही है।
नहीं, वो त्रुटियां तो थी शायद, इसीलिए इस बार एक बार कमेटी को फिर बनाया गया और उसके जरिए किया गया कि जो भी रूल होंगे, जो भी नियम होंगे, सब पर एक तरीके से समानांतर लागू हो।
जी।
ये तो एक अच्छी चीज है। मेरा सवाल सिर्फ ये है कि ये तो मार्च में हो सकता था, मई तक थोड़ी ना इंतजार करना था। मार्च के एंड में पता चल गया था कि दूसरी लहर आ चुकी है, अप्रैल तो हम पूरी जद में आ गए थे, मई में पीक पर था, तो ये तो पता था कि हम एग्जाम नहीं करा पाएंगे, तो कमेटी का गठन पहले क्यों नहीं किया गया? बीजेपी नेता पंकज जोशी जी मेरे साथ है। पंकज जोशी जी, केंद्र सरकार कोई भूमिका इसमें निभाता है नहीं निभाता है? बीते साल जो गलतियां हुई, बीते साल छात्रों को जो मुसीबत का सामना करना पड़ा, एक साल बाद आकर छात्र फिर वहीं पर खड़े हैं। अगर केंद्र की तरफ से गाइडलाइन जारी कर दी जाए, ये बता दिया जाए यूनिवर्सिटीज को क्या करना है क्या नहीं करना वक्त के साथ, तो ये सारा कंफ्यूजन ही ना हो।
दो बातें हैं। आपने जो बात की, आप देखिए कि जहां हम पीक खत्म करके वापस नॉर्मल स्थिति में आ रहे हैं, साउथ में जो है वहां पर, तो इसलिए एक जैसी व्यवस्था तो नहीं बन सकती थी, लेकिन राज्य सरकारें जो है अपने हिसाब से जो है वहां पर एग्जाम करा सकती थी और यूनिवर्सिटी टू यूनिवर्सिटी का जो है ये मामला रहता है। और जो सबसे बड़ी बात आपने जो कहा बिल्कुल ठीक कहा, देखिए मैं उसको मैं खुद ही ले आता हूँ, आपने नहीं पूछा लेकिन मैं खुद ही ले आता हूँ कि सी बी एस ई के मामले के अंदर जब ट्वेल्थ के एग्जामिनेशन की बात हुई तो लगातार तीसरी या चौथी मीटिंग जो है लगातार हो चुकी है, क्योंकि वो लेने स्टेट को एग्जामिनेशन से, स्टेट के अंदर एग्जामिनेशन होंगे, व्यवस्था सारी स्टेट को करनी पड़ेगी, वहां के स्कूलों को करनी पड़ेगी, तो कहीं ऐसी चीजें नहीं हो कि कोई दुर्घटना घटे। तो ये बात है अपनी, मैं दो बात कह सकता हूँ कि दो मैं अपनी राय कह सकता हूँ, मेरा कोई इस पे आपत्ति नहीं है, लेकिन जो आपने आज कहा है कि कम से कम ये चीज थी कि दो बातें हो सकती थी कि माननीय मुख्यमंत्री जी लगातार जो है सब लोगों से संवाद कर रहे थे, सब लोगों से कर रहे थे, तो मेरे ख्याल में एक जितने भी शिक्षाविद थे, क्योंकि मार्च में एग्जामिनेशन होने थे, जितने भी शिक्षाविद थे, जितने भी लोग थे, जो भी लोग थे, सब लोग थे, उनसे यदि इस पर चर्चा होती और मेरे ख्याल में उस पर उसके बाद, क्योंकि हो सकता है पंद्रह दिन बाद जो है फिर आपको लगे कि कई कई यूनिवर्सिटीज नहीं माने या कोई चीजें परेशानी हो फिर बढ़े, तो ये कहीं ना कहीं उन लोगों के लिए बड़ा परेशानी होगा जिनके जो जो लोग जो है कॉम्पिटिशन्स जो है देने जाएंगे और जहां कॉम्पिटिशन्स होंगे, चाहे वो नेशनल नेशनल हो चाहे इंटरनेशनल हो, तो उनकी डिग्रीज भी जो है उनका जो समय होगा एक साल का वो बड़ा महत्वपूर्ण होगा।
जी जी
तो मेरे ख्याल में ये सब चीजें जो बहुत बारीकी से चीजें हैं उनको कहीं ना कहीं बिना किसी उसके, मैं कह रहा हूँ इसमें कोई राजनीति नहीं है, क्योंकि ये मामला पूरे देश का है, हर एक बच्चे का है, हर एक परिवार के जो लोग हैं उनका है, तो इसमें कहीं कोई चीज पे नहीं है, इसमें बहुत माइनॉरिटी से जो है जो है काम होना चाहिए, अच्छी से अच्छी चीजें जो है जाके देनी चाहिए और डिसीजन जो है अच्छे डिसीजन होते हैं तो मेरे ख्याल में शायद हो सकता है कि हम जो है एग्जामिनेशन जो पंद्रह अभी पंद्रह दिन दिए हैं, हो सकता है ये जून के एंड में जो है या जुलाई के फर्स्ट वीक में एग्जामिनेशन हो पाते हैं।
जून के एंड में तो मुझे मुश्किल लग रहा है सर, लेकिन हाँ ये है कि स्थिति स्पष्ट जरूर हो सकती है कि एग्जाम कब तक हो सकते हैं, कब तक नहीं हो सकते हैं।
आर के कोठारी जी, आपको लगता है कि सर पंद्रह दिन में अगर रिपोर्ट दे दी जाएगी तो जून के अंत में इस दौर में परीक्षाएं कराना संभव है या करानी चाहिए? क्योंकि जिस पेंडेमिक से हम छात्रों को बचाना चाहते हैं, जून के अंत में अगर बीस लाख बच्चों को हम इस तरीके से खुला छोड़ देंगे तो आपको लगता नहीं है कि जिससे बचना चाहते हैं उसके खतरे में और पड़ जाएंगे?
जी जी नहीं विजेंद्र जी, हमने पिछली बार भी कहा था कि परीक्षाएं परिस्थितियां सामान्य होने पर ही कराई जानी चाहिए, क्योंकि जो आयु वर्ग इस वक्त जिसको इस चपेट में ले रहा है, और आप अच्छी तरह से जानते हैं कि R T P C R negative आ रहा है और लंग्स उसके इफेक्टेड हो रहे हैं और युवाओं की खूब मतलब डेथ हुई है इस काल में, तो जरा बहुत सावधानी से निर्णय लेना पड़ेगा।
जी।
चाहे हमें परीक्षाएं अगस्त में कराएं कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन हमें पूरी सावधानी से और बच्चों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए कराई जानी चाहिए। और एक चीज मैं और कहना चाहूंगा कि जो पेशेवर,
लेकिन सर अगर आप अगस्त में अगस्त में परीक्षा कराएंगे, इसका मतलब सितंबर के अंदर परिणाम आएगा, उससे उस बच्चे का पूरा सेशन खराब नहीं होगा, क्योंकि अमूमन तो सेशन जुलाई में शुरू हो जाते हैं।
ये बिल्कुल महत्व नहीं, सेशन की बात महत्वपूर्ण नहीं है, जीवन बचाना महत्वपूर्ण है इस वक्त।
जी
सेशन में क्या फर्क पड़ रहा है, एक बार अगर दो महीने लेट हो गया, तीन महीने लेट हो गया, उसको हम कोर्स आगे उसको कोर्सेज को कम करके एक्स्ट्रा क्लासेस लगा के कवर कर सकते हैं, वो
आप थोड़ा जूम करके दिखा दोगे ना, मैं इसको एक एक कागज दिखा।
जी।
कोई समस्या नहीं है किसी भी तरह से, लेकिन छात्र सुरक्षित रहने चाहिए।
अच्छा, एक और सवाल मैं आपसे करना चाहता हूं, केंद्र की भूमिका इसमें क्या होनी चाहिए? क्योंकि राज्यवार अलग अलग नीति बनाने से बेहतर है कि केंद्र एक नीति को बनाए और राज्यों को उसको फॉलो करने के लिए कहे, ताकि पूरे एक देश के अंदर एक पैटर्न लागू हो और बच्चों के साथ दिक्कत ना हो।
और ये मेरा कहना है कि पेशेवर,
इसमें आपको केंद्र की कोई भूमिका दिखाई देती है कि राज्यवार कमेटी ना बना के केंद्र फैसला कर दे?
देखिए नहीं नहीं नहीं, ये इसमें कंकरेंट लिस्ट में आता है, केंद्र की भी भूमिका है, राज्य की भी भूमिका है।
जी।
मेरा ये कहना जरूर है कि जो केंद्रीय स्तर पर संस्थाएं हैं, जैसे यू जी सी है, पेशेवर जो मतलब बॉडीज हैं, जैसे बार काउंसिल ऑफ इंडिया है, ए आई सी टी ई है, एन सी टी ई है, इन सबको मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया है, इनको अपने पेशेवर एग्जामिनेशन के लिए गाइडलाइन अभी से क्लियर कर देनी चाहिए, क्योंकि कोई भी इनकी जो रिकमेंडेशन है उसको ओवरलुक नहीं कर सकता, नहीं तो इनके छात्रों की डिग्री पर प्रभाव पड़ता है।
जी।
तो जो हमने भी पिछली बार रिपोर्ट दी थी उसमें यही कहा था कि पेशेवर परीक्षाओं को इनकी जो एपेक्स बॉडीज है उनके रिकमेंडेशन के आधार पर आयोजित किया जाना चाहिए।
जी।
तो परीक्षाएं निश्चित रूप से होनी चाहिए विजेंद्र जी, लेकिन मैं फिर कहूँगा कोई फर्क नहीं पड़ता, आप अगस्त में कराएं, सितंबर में कराएं, छात्रों की सुरक्षा वो सबसे महत्वपूर्ण है इस वक्त।
जी।
और ये मैं आपके बात से बिल्कुल सहमत हूँ कि जिनको परीक्षाएं देनी है उनका कम से कम एक डोज तो उनको लग जाए, तो उनको अपन एक तरह से मतलब प्रायोरिटी वाली कैटेगरी में डाल करके उनका वैक्सीनेशन सबसे पहले कंप्लीट करना चाहिए और राज्य ऐसा कर सकते हैं।
जी, ठीक है ठीक है, ठीक है सर, वापस मैं आपके पास आऊंगा। होशियार मीणा जी, आपको लगता है कि कम से कम बीस लाख छात्रों को तो डोज लगा देनी चाहिए, इतना बड़ा इशू नहीं है, अगर एग्जाम कराना है, सबको सुरक्षित रखना है तो?
बिल्कुल छात्रों को डोज लगा देनी चाहिए और यूनिवर्सिटीज़ में भी वैक्सीनेशन सेंटर खोले जाने चाहिए और वहाँ पर जो भी छात्र पढ़ते हैं उन्हें तो एग्जाम से पहले डोज लगनी चाहिए। दूसरी बात एक ये है कि पिछली बार राजस्थान सरकार ने एक बहुत बड़ी गलती की थी कि सभी विश्वविद्यालयों को अलग अलग छोड़ दिया था, तो उन्होंने उनके हिसाब से किसी विश्वविद्यालय ने छात्रों को पाँच प्रतिशत बोनस दिए थे और किसी विश्वविद्यालय ने पाँच प्रतिशत बोनस नहीं दिए थे।
जी
उससे स्थिति यह बन गई कि आने वाले समय में जब वो छात्र कॉलेज लेक्चरर में या अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में जाएंगे और जहां पर उनका इंटरनल एकेडमिक रिकॉर्ड जुड़ेगा तो उस एकेडमिक रिकॉर्ड में किसी के पास पांच प्रतिशत बोनस होगा और किसी के पास नहीं होगा, तो असमंजस की स्थिति यह बना दी थी। पिछली बार विद्यार्थी परिषद ने यह मांग प्रमुखता से उठाई थी, लेकिन सरकार ने सुनवाई नहीं की थी। आज के अखबार में यह करंटली आया कि राजस्थान सरकार कोई ऐसी नीति बना रही है कि सभी विश्वविद्यालयों पर एक कमेटी एक ही रिपोर्ट देगी। लेकिन मैं फिर से यह आग्रह करना चाहता हूं, आप जो भी कमेटी के सदस्य इस बात को सुन रहे हैं कि आप सभी विश्वविद्यालयों को एक समान रूप से देखिए। यदि बोनस देना है तो सभी को दीजिए और नहीं देना है तो किसी को मत दीजिए, लेकिन उससे क्या छात्रों में आपसी भेदभाव होता है।
जी
पिछली बार लगातार तेईस दिनों तक विद्यार्थी परिषद ने लगातार इस मांग को उठाया, लेकिन सुनवाई नहीं हुई। मेरा फिर से माननीय अशोक गहलोत जी से निवेदन है कि आप इन छात्रों को एक समान कैटेगरी में तोलिए। यदि पांच प्रतिशत बोनस देना है तो वही कोटा विश्वविद्यालय को दीजिए, वही आरयू के छात्र आपके लिए समान है, ब्रज विश्वविद्यालय के छात्र समान है, एम एल एस यू के समान है, जोधपुर के समान है, तो सभी छात्रों को एक कैटेगरी में रखते हुए एक समान उनके साथ व्यवहार किया जाए, जिससे कि
जी नहीं, लेकिन मुझे लगता है सरकार इसको लेकर तो गंभीर है, शायद इसीलिए कमेटी के अंदर इन सारे बिंदुओं को रखा भी गया कि जो त्रुटियां बीते साल रह गई हैं वो त्रुटियां इस बार ना रहें। आर सी चौधरी जी, सर मुझे जानकारी नहीं है इसलिए मैं आपसे पूछ रहा हूं, मैं इस सवाल को आर के कोठारी जी से भी करूंगा अगर आप कंफर्म नहीं करेंगे।
जी विजेंद्र
सवाल यह है कि जो पंद्रह दिन में कमेटी अपनी रिपोर्ट देगी, पंद्रह दिन वर्किंग आवर्स है सर, या इसमें सैटरडे संडे को भी जोड़ लिया जाए? एक छात्र ने मुझे कहा था सर ये सवाल पूछ लीजिएगा।
विजेंद्र जी नहीं नहीं निश्चित रूप से आप प्रदेश के युवाओं की आवाज़ उठा रहे हैं, प्रदेश के उन छात्रों की बीस लाख छात्रों की आवाज़ उठा रहे हैं। मैं आपके सामने क्लियर कर देना चाहता हूं कि ये पंद्रह दिन तो लास्ट टाइम डिसाइडेड है। जो कमेटी के जो मेंबर्स हैं, जो सरकार से जो मेरी वार्ता हुई उसके अनुसार मुझे लगता है कि एक सप्ताह के द्वारा ही, एक सप्ताह के अंदर ही तमाम जो रिपोर्ट्स है वो सबमिट कर दी जाएगी। पहली मीटिंग कल सैटरडे है, लेकिन फिर भी उसको होने को जा रही है।
जी
दूसरा, आपने जो यू जी सी की जो मैं जिस गाइडलाइन का जो जिक्र किया था, आपने संशय किया कि संशय का मुझे आधार दिया कि बीस का था या इक्कीस का था। मैं चाहूंगा कि आपके कैमरामैन के माध्यम से ये जो लेटर है यू जी सी का जो जारी किया गया ग्यारह मई दो हज़ार इक्कीस को, उन्होंने ये कहा था कि यू जी सी ने अभी कोई गाइडलाइन जारी नहीं की है।
नहीं की है, ठीक है
ये भी चीज़ें चले तो जो कोठारी साहब ने कहा कि निश्चित रूप से जो प्रोफेशनल एजुकेशन है, चाहे एकेडमिक हो, तमाम जो छात्र हैं वो एक अगर यू जी सी की दिशा निर्देश के अंदर कोई काम करता है तो हमें लगता है कि उन्हीं के द्वारा हमें जो छात्र हैं उनके भविष्य के अंदर कभी भी कोई फर्क ना पड़े। तमाम सब चीजें हैं और चुनौतियों को देख के राजस्थान सरकार बड़ी संवेदनशीलता से बच्चों के लिए काम कर रही है। कोठारी साहब ने दूसरा महत्वपूर्ण प्रश्न उठाया कि वैक्सीनेशन, निश्चित रूप से वैक्सीनेशन ड्राइव को लेकर यूथ के अंदर जो चुनौती है, कोरोना वेरिएंट को लेकर जो चुनौती है, कैजुअलिटीज को लेकर जो चुनौती है, राजस्थान सरकार बार बार प्रयास करती है कि हमें वैक्सीन मिले ताकि हमारे प्रदेश के युवाओं को वैक्सीनेट कर पाए। लेकिन मैं चाहता हूं कि यू जी सी ये तो कम से कम एश्योर करेगी कि जो छात्र एग्जाम देने जाएं उससे पहले उनका वैक्सीनेशन हो जाए, तो उसके लिए कुछ भी करना पड़े राजस्थान की सरकार है वो प्रतिबद्ध है।
ठीक है सर। पंकज जी, क्या ये मांग विपक्ष के तौर पर आप भी उठाएंगे केंद्र सरकार के सामने कि अगर बच्चों के एग्जाम कराने हैं तो उनको कम से कम वैक्सीनेट पहले करा दिया जाए और इतनी डोज केंद्र की तरफ से अलग अलग प्रदेशों को मिल जाए? मैं सिर्फ राजस्थान की बात नहीं कर रहा, सभी को मिल जाए, क्योंकि सबका सुरक्षित रहना जरूरी है।
तो कह रहा हूँ आपको, मैंने तो पहले लगातार कहा गया है कि जो लोग हैं, देखिए जो लोग सीधे जो है, देखिए आज जो लोग यूनिवर्सिटी के अंदर है वही लोग जो है ट्वेल्थ के बाद हमारे चार्टर्ड एसोसिएशन में आते हैं, वही लोग जो है एम बी बी एस में आते हैं। और आप देखिए दो बड़ी चीजें भी मैं जो चीज कर रहा हूँ, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मैं कह रहा हूँ स्टूडेंट को क्यों, सभी लोगों को जो बेसिकली आज गरीब व्यक्ति भी है जो रोजाना अपना भरण पोषण भर रहा है, जिसके पीछे चार आदमी खड़े हुए हैं, उसका भी जो है वैक्सीनेशन होना चाहिए, क्योंकि उसके पीछे पूरा तीन आदमी का परिवार उसके पीछे। तो मैं तो कह रहा हूँ कि इसमें मैं कहीं कोई वो नहीं हूँ, मैं मैं यही बिल्कुल बिल्कुल मैं यही कह रहा हूँ, मैं नहीं नहीं मैं यही कह रहा हूँ कि होना चाहिए, क्योंकि कोई भी व्यक्ति जब आदमी सामने देखता है तो उसके प्रति जो है लगता है कि ये चीज मुझे मेरी आवश्यकता है।
सर, होना तो पूरे एक सौ एक सौ तीस करोड़ आबादी का होना चाहिए, सवाल तो वो है ही नहीं।
और इसीलिए मैं कहा, लेकिन मेरा एक जो प्रश्न था वो इतना सा ही प्रश्न था कि जब एम बी आपने अभी जब स्ट्राइक हुई एम बी बी एस और डॉक्टर से जब स्ट्राइक की, तो देखिए पहली बार ऐसा हुआ, लगातार मैंने ये देखता रहा हूँ कि हमेशा बात इस बात को हुआ करती थी कि एग्जामिनेशन को आगे खिसकाइए, लेकिन पहली बार जो है आप देखिए कि मुझे ऐसा देखने में मिला, कहीं हो सकता है मैं गलत हूँ, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं हमारे एग्जामिनेशन टाइम पे कराइए आप, हमारे जो एग्जामिनेशन है, हमारी जो चीजें वो चीजें होनी चाहिए।
जी
तो मैं यही कह रहा हूँ कि आज जो प्रोफेशनल्स हैं, जो चीजें हैं, क्योंकि अब जो यूनिवर्सिटी में बच्चे हैं वो वो बच्चे हैं जो चुनाव भी लड़ते हैं, जो बेसिकली अठारह साल से ऊपर भी हैं, जो इस देश का भविष्य भी तय करते हैं, तो उनके प्रति जो है सरकार को जो है बाकायदा संवेदनशीलता से, और केवल बच्चे नहीं मान करके मैं कह रहा हूँ वो जो है युवा है, वो जो है इस देश की धरा है।
जी जी ठीक है ठीक है, मेरे पास वक्त की कमी है।
और मेरे ख्याल में जो चीजों में
आर के कोठारी जी, फाइनल कमेंट मैं आपसे चाहूंगा सर, एक लाइन में, क्या मैं इसको ऐसे मानूं कि दुर्घटना से देरी भली, अगर दस दिन और लेने हैं तो ले लिए जाए, बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ ना हो?
विजेंद्र जी, आपका प्रश्न अभी भी स्टैंड कर रहा है। इन्होंने आश्वासन किया कि बच्चों का
आर के कोठारी जी, एक लाइन में सर।
जी हाँ, नहीं वापस बोले, मैं प्रश्न सुन नहीं पाया, वापस बोले।
सर मैं कह रहा हूं कि जो कमेटी बनाई गई उसकी रिपोर्ट में चाहे दो दिन और लग जाए, लेकिन यह है कि दुर्घटना से देरी भली, एक ऐसी रिपोर्ट आए जो सबके लिए बेहतर हो, जो बच्चों के लिए भविष्य हो, बच्चों के लिए बेहतर हो, उनके भविष्य के लिए बेहतर हो।
हेलो विजेंद्र जी, प्रश्न को हाँ देखिए, अभी जो एक बात छात्र नेता ने कही वो बड़ी माकूल है कि इसमें किसी भी विश्वविद्यालय को कोई फ्रीडम नहीं होनी चाहिए और राज्य स्तर पर पूरी एकरूपता होनी चाहिए, जिससे छात्रों के साथ किसी प्रकार का भेदभाव नहीं हो।
जी
इससे मैं पूरी तरह से सहमत हूँ। और हमें हमने तो तीन दिन में रिपोर्ट दे दी थी और पंद्रह दिन मुझे लगता है कि बहुत काबिल लोग हैं, इसमें छुट्टियों के दिन भी शामिल होते हैं वो अलग, और इसलिए मुझे लगता है कि हफ्ते भर के अंदर ये समिति रिपोर्ट दे देगी।
जी
और ये बात।
चलिए, आर के कोठारी जी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। पंकज जोशी जी, आर सी चौधरी जी और होशियार जी, आपका भी शुक्रिया चर्चा में शामिल होने के लिए। मकसद सिर्फ इतना है कि बच्चों के जहन में जो कंफ्यूजन है वो जल्दी से दूर हो जाए।
वो अपनी तैयारी करे परीक्षा की, या अगर प्रमोट कर दिए जा रहे हैं तो आगे की तैयारी करे, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए।